इस्रैली हमले में 27 सतंबर को मारे गए हिजबुला चीफ हसन नसरल्ला का जनाजा अभी निकला भी नहीं कि इतने में हिजबुला चीफ हसन नसरल्ला के दामाद हसन जाफर अलकासिर के मौत की खबर आ गई जी हाँ चौकिये मत नसरल्ला का दामाद भी गया इस्रैली 27 सतंबर को राजधानी बीरूत में हिजबुला के हेड़ कोटर पर 80 टन बम से हमला किया था इसमें हिजबुला चीफ नसरल्ला की मौत हो गई थी नसरल्ला के अलावा उसकी बेटी जैनेब की भी हमले में मौत हो गई थी एक रिपोर्ट के मताबिक सीरिया के दमिश्क शहर के करीब हवाई हमले में उसके मारे जाने की संभावना जताई जा रही है हसन जाफर कासिर बुधवार को बेरूत में एक हवाई हमले में मारे गए मौहमत जाफर कासिर का भाई है हसन की मौत हिजबुला के लिए एक और बहुत बड़ा जटका है क्योंकि एजराइल के खिलाफ उसका नेत्रित्व कमजोर हो रहा है आपको जानकर हैरानी होगी हिजबुला चीफ की मौत के बाद से एराक में हसन नसरला के नाम पर नवजात बच्चों का नाम रखने का चलन बढ़ा है एराक की हेल्फ मिनिस्ट्री के मुताबिक पूरे देश में लगभग 100 बच्चे का नाम नसरला नाम से रेजिस्टर किया गया है कासिर बंधू 1982 के लेबनान युद के बाद से आतंक बाद में गहराई से श्रामिल रही है एहमद कासिर अपनी कार में विस्पोटक भग कर एक इसराइली बेस में घुस गया था इससे उसमें मौजूद विस्पोटक भग गया लेबनान की इतिहास में ये पहला आत्मघाती हमला था एहमद को हिजबुला के संस्थापकों में से एक इमाद मुगनिया की ओर से निर्देशित किया गया था 2008 में दमिश्क में इसकी रहसमय तरीके से हत्या कर दी गई थी मौँमत जाफर कासिर इतना कुख्यात था कि अमेरिका ने उसके मरने या पकड़वाने के लिए सूचना देने वाले को दस मिलियन डॉलर जिसकी कीमत लगवग 83 करोड बताई जाती है इसका इनाम एलान कर दिया गया साल 2018 में अमेरिकी ट्रेजरी विभाग ने उसे विशेश रूप से नामित वैश्मिक आतंग की घोशित किया इसके मताबिक अगर उसकी कोई भी संपत्य अमेरिका में है तो उसे जब्त कर लिया जाएगा हिजबुल्ला के आधिकारिक समाचार बुलिचन अल अहत के मताबिक अहमत के हमले ने सभी शहीद अभियानों की शुरुबात को पढ़ाया युवाओं के बीच प्रतिरोध की मशाल थी जो अपनी मात्र भूमी की रक्षा के लिए उत्सुक थे हिजबुल्ला हर सार अहमत की मौट को शहीद दिवस के साथ मनाता था अहम के भाई महमत और हमास दोनों हिजबुल्ला के रैंक में उभरे मौट सीरिया से इरानी हत्यारों की डिलिवरी करवाता था हसन ने हसन नसरल्ला की बेटी से निकाह किया जिससे इरान और हिजबुल्ला में उसके संबन बढ़े फिलहाल हमले के बाद दोनों देशों के बीच सनाव चरम पर है हमला करने के बाद इरान को भी अब इसराइल की जवाबी कारणवाई का डर है इरान हाई अलर्ट पर है और इरान ने हमले के डर से अपने तेल गैस के बारा पावर प्लांट बन कर दिये आम्स डिपो और बंदरगा जैसे एहम ठिकानों पर अतरिक सुरक्षा का इंतजाम किया गया है गौर तलब है कि एक दिन पहले ही इरान ने इसराइल पर कई मिसाले दागी इरान के हमले में इसराइल के कई लोग घायल हुए है हाला कि किसी बड़े नुकसान की कोई खबर फिलहाल नहीं है इरान के हमले के बाद इसराइल ने भी जवाबी हमले की धंकी दे दी है बता दे इसराइल ने ऐसा हमला किया हिजबुला चीफ हसन नसराला के दमाद हसन जाफर अलकासिर को भी मारे जाने का दावा किया जा रहा है न्यूज एजेंसी एफपी ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि इसराइली सेना ने बुधवार को सीरिया की राजधानी दमिश्क में हवाई हमला किया था जिसमें उसकी मौत हो गई है इसमें उसके साथ दो और लोग मारे गए हैं ये कौन है अब ये पता चलेगा इसराइल एक साथ कई मोचों पर लड़ाई लड़ रहा है इसराइली सेना लेबनान में हिजबुला गाजा में हमास यमन में हूती विद्रोही के अलावा सीरिया और इरान का सामना कर रहा है नसरल्ला के दामार के मारे जाने के बाद अब इसराइल ने खुद को बचाने के लिए चार बड़े सुरक्षा सिस्टम लगाए हैं ये भी आपको बताएंगे कि वो चार बड़े सुरक्षा सिस्टम कौन से हैं डेविट स्लिक इसराइली सेना ने पहली बार डेविट स्लिंग सिस्टम का इस्तमाल कर लेबनान से दागी गई बैलिस्टिक मिसाइल को मार गिराया है इसराइल के डेविट स्लिंग सिस्टम को मैजिक वेंड की नाम से भी जाना जाता है ये जमीन से हवा में मार करने वाले एक एर डिफेंस सिस्टम है को इस्राइलिय रक्षा मंत्राले में होमा मिसायल डायेक्टरेट के डारेक्षिन में अमेरिका और इस्राइल ने सयुक्त रूप से विकसित किया था दूसरा स्रुक्षा का वच कौन सा है ये भी जान लीजे जिसको आयरन डॉम कहा जाता है ये कम दूरी से दागे गए rocket या missile को रोग सकता है आरिन डोम 4 किलोमेटर से लेकर 70 किलोमेटर की दूरी से दागे गए rocket या missile को रोग सकता है ये missile को काफी अच्छे से ट्राक कर लेता है तीसरा, Aero 2 इसे 50 किलोमेटर उपर से गुजरने वाली कम दूरी और मध्यक दूरी की missile को नश्च करने के लिए design किया गया है ये 500 किलोमेटर दूर से missile का पता कर सकता है Aero 3 इस सिस्टम को लंबी दूरी की उन बैलिस्टिक missile को रोकनी के लिए design किया गया है जो लगातार हमले में दिखाई देती है Iron Beam क्या है ये भी समझे ये drone सहित किसी भी हवाई वस्तू को नश्च कर सकती है Iron Beam दुन्या की पहली उजा आधारित हत्यार प्रणाली है जो आने वाले UAV, रोकेट मोटार, लंबी दूरी की missileो, टैंक रोधी missileो तमाम ऐसी चीजों को मार गिराने के लिए Laser Beam का उप्योग करती है Iron Beam को Rafale Advanced Defense System द्वारा बिकसित किया गया है इसमें एक नर्देशित उर्जा हत्यार प्रणाली यानि Directed Energy Weapon System का उप्योग किया गया है यह हवाई रक्षा प्रदान करने में अच्छी तरह से मदद कर सकता है तो इस्राइल अब अपने आपको बचाने के लिए इन चार सुरक्षा कवचों का इस्तमाल कर रहा है और इसी के साथ डेविड सिलिंग के साथ जो आईरन डोम का इस्तमाल किया जा रहा है कुछ तो ऐसे भी बंकर्स हैं जिने भारतियों ने बनाया है आपको जानकर यह हैरानी होगी कि इस्राइल जिन डोम में शरण ले रहा है इस्राइल जिन बंकरों में शरण ले रहा है इरान के हमलों से बचनी के लिए वो बंकर किसी और में नहीं बलकि भारत नहीं बनाए है बलकि भारत के मजदूरों ने बनाए है कई ऐसे मजदूर जो के इस्रेयल गए थे वहां काम करने के लिए वो मजदूर ही बना रहे हैं इन बंकरों को जहां पर इस्रेयल के अधिकारी सेना के लोग कई ऐसे वहां के आम जनता इन तमाम ऐसे बंकरों का सहारा ले रही है छुपने के लिए अपने आपको बचाने के ल जो है इरान नजर आ रहा है और इस्राइल अपने आपको बचा रहा है मिडलीस के कंट्रीज में खलबली मची हुई है तो दूसरी तरफ इस्राइल के लिए आसान नहीं है डगर क्योंकि हर मोचे पर इस्राइल अभी संगर्श कर रहा है इससे भी बड़ी बात ये कि कोलर के इनाम घोशित किये थे और अगर भारतिया रूपेयों के मताबिक हम कहें तो 83 करोन का इनाम घोशित किया गया था जो की अब नहीं रहा है हलाकि इससे पहले उसकी बेटी भी नहीं रही उसकी बेटी की भी मौत हो गई थी नसर अल्ला के और अब दामाद भी नहीं रहा इसके पहले की शुकूरवार की जानकारी मिल रही थी कि जो حसन नसरल्ला है उसके लिए जो यातरा है उसकी निकाली जाएगी लेकिन उसके पहले ही इतना बड़ा मामला सामने आ गया और इस्राइली हमले में 17 सितंबर को हलाकी हिजबुला का चीफımız अब यह देखना होगा कि अगला एक्षिन क्या होता है हिजबुला की तरफ से क्योंकि हिजबुला अब और भी जादा आक्रमक हो गया है क्योंकि हिजबुला की जो पूरी टीम है वो कमजोर होते जा रही है और अब जरुवत है हिजबुला को भी मजबूत होने की क्योंकि इसराइल के सामने हिजबुला के कई ऐसे टॉप कमांडर्स जो है कहीं खड़े साबित नहीं हुए बलकि एक के बाद एक हर किसी की मौत हो रही है क्योंकि एक है